नागपुर टेस्ट का पहला दिन उम्मीद थी कि जबरदस्त मुकाबला देखने को मिलेगा भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, लेकिन रविंद्र जाडेजा कर रहे थे पाँच महीने बाद वापसी, पहली पारी में झटक लिए पाँच विकेट। करेंगे उसी पर बात। स्वागत है आपका ESPN cricinfo match day Hindi में, और हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है पूर्व भारतीय टेस्ट क्रिकेटर आकाश चोपड़ा। बहुत बहुत स्वागत आकाश आपका।
धन्यवाद जी, धन्यवाद।
आकाश, एक जबरदस्त उम्मीद थी, एक ऐसा इसको कहा जा रहा था सोशल मीडिया पर तो माना जा रहा था कि भाई इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो एशेज होती है उससे कहीं ज्यादा राइवलरी अब भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में होने लगी, और वैसा दिखा भी जिस तरीके से शुरुआत हुई सिराज और शमी की वो गेंदबाजी, लेकिन फिर कमबैक भी किया ऑस्ट्रेलिया ने, स्टीव स्मिथ लाबुशेन की वो साझेदारी, जाडेजा की वापसी कितनी शानदार रही, क्या उन्होंने सबसे बड़ा इंपैक्ट इस मैच में छोड़ा आकाश?
जी अभी तक तो उन्होंने छोड़ा है, पर मैं एक्चुअली बड़ा इंटरेस्टेड रहता हूँ, इंट्रीग रहता हूँ कि ये जो राइवलरी बताई जाती है, अभी मैं आपको अभी पहले बता देता हूँ इसके बाद क्या होगा। इसके बाद ये होगा कि भारतीय टीम अभी ऑस्ट्रेलिया को हराएगी, हो सकता है तीन शून्य से हराए, हो सकता है चार शून्य से हरा दे, हो सकता है एक मैच शायद ऑस्ट्रेलिया जीत भी जाए, पर उसके बाद ना within the next two weeks आप सुनेंगे कि यार एशेज जो है ना वो सब कुछ है, ये बाकी सब श्रृंखलाएँ तो चलती रहती हैं, ये तो मतलब आ, इंडिया वाला ठीक है मैच हुआ था, पर वहाँ जाके तो सभी हारते हैं, हम भी हार गए। तो ये आधी जो कहानी होती है ये ऑस्ट्रेलिया जब आती है, जब इंग्लैंड आती है, सडनली वो पीआर मशीनरी जो है वो ओवर ड्राइव में जाती है। और पिछले 48 घंटे से मुझे यही बताया गया है, बार बार समझाया गया है कि this is Australia's best chance to beat India in India. और मेरे अभी तक ये समझ में नहीं आ रही थी कि कैसे है, क्यों है, मतलब आपकी बॉलिंग में क्या ये दम है कि आप 20 विकेट ले सकते हैं? आ, ऐसे कौन से ऐसे बल्लेबाज हैं जिन्होंने भारत में आके इतने सारे रन्स बनाए जो आपको इतना कॉन्फिडेंस देते हैं कि आप 400 रन बना ही दोगे। आ, थोड़ा सा वो वैलिडेशन हुआ कि मतलब बहुत बड़ी सीरीज है मान लिया, पर पिछली तीन सीरीज बेहतर टीम ने जीती है और आज भी जो टीम थी वो बेहतर, वो भारतीय टीम थी। लेट्स बी फेयर, पिच में जरूर थोड़ी मदद थी और जाडेजा ने एक बार फिर बता दिया कि uh, उनका जो कद है as a bowler in test matches ये लगातार बढ़ता जा रहा है। तो एक ही जगह पे गेंदबाजी करते हैं, वहाँ से टर्न भी होती है, थोड़ी सीधी भी रहती है। जो अच्छी चीज इनके खेल में बदलाव हुआ है कि स्टंप्स के बहुत पास से गेंदबाजी करते हैं सईद, और उस वजह से ना उनका जो इफेक्टिवनेस है वो और ज्यादा बढ़ गई है।
आकाश बिल्कुल, और दूसरी तरफ अगर ऑस्ट्रेलिया की बात, हम उनकी बल्लेबाजी की बात करें, जैसा आपने कहा कि पिच में थोड़ा बहुत जरूर कुछ है, लेकिन क्या ऐसा भी है आकाश कि आप 177 पर ऑल आउट हो जाते हैं और सिर्फ चार खिलाड़ी, उनचास लाबुशेन, उसके बाद सैंतीस स्मिथ, छत्तीस रन आता है हैंड्सकॉम के बल्ले से और इकतीस रन उसके छत्तीस रन कैरी और इकतीस रन हैंड्सकॉम, इसके अलावा कोई भी खिलाड़ी कुछ खास नहीं कर पाया। तो क्या हम ये माने कि जाडेजा और अश्विन की गेंदबाजी तो शानदार थी, लेकिन शायद ऑस्ट्रेलिया के दिमाग में वो पिच का हवा था और वो उनके बल्लेबाजी में दिख गया?
देखिए सईद, अगर आप किसी भी नॉर्मल टेस्ट पारी को उठा के देखेंगे, और नॉर्मल से मेरा मतलब यह है कि वो साढ़े तीन सौ रन वाली, साढ़े पांच सौ पौने छह सौ वाली नहीं कह रहा हूँ, जिसके अंदर जो भी बैटर आता है वो रन बनाता है। आपको तीन चार बैट्समैन ही दिखते हैं रन बनाते हुए, बाकी तो आउट हो जाते हैं जल्दी। इसी वजह से आप छह बैटर खिलाते हैं, वरना तीन से भी काम चल जाए। तो जो आपने चार तीन चार नाम लिए उनको स्टार्ट तो मिली थी। अगर आपके पास स्टार्ट मिल गई है, आपको पास उतनी पिच में दा, दम है या आपकी टेक्निक उतनी सही है कि अगर आप पैंतीस बना सकते हैं तो फिर और भी आगे चल सकते हैं, क्योंकि पिच की वजह से वो आउट होने वाले बल्लेबाज मुझे तो नजर नहीं आए पर्सनली। तो अगर स्टार्ट मिल जाती है तो उसके बाद वो जो डीमंस आपके जहन में रहते हैं कि ये बहुत टर्नर है, यहाँ पे नहीं खेल पाएंगे, तो वो भी आठ दस पंद्रह बीस बॉलों में नहीं तो पंद्रह बीस रन में वो भी आपका जो डाउट है वो क्लियर हो जाना चाहिए। पर अल्टीमेटली अगर आपको स्पिन के खिलाफ रन बनाने हैं तो दो चीजें इंपॉर्टेंट है, एक कि आपके डिफेंस के ऊपर कॉन्फिडेंस कितना है, और दूसरा कि आपके पास वो बहादुरी है कि वो जो शॉट्स मार सकते हैं आप क्या। तो कैरी की बैटिंग में स्पिन में बिल्कुल कॉन्फिडेंस नजर आया नहीं, और बाकी अच्छी गेंदें भी थी, थोड़ी सी साधारण बल्लेबाजी भी थी। कुल मिला के वो जो चर्चा थी कि भारतीय स्पिन बेहतर है, वो एक बार सामने आ गई। भारतीय स्पिन बेहतर है, अभी तो अक्षर पटेल ने विकेट भी नहीं चटकाया।
आकाश बिल्कुल, और जिस चीज की आप बात कर रहे हैं, हम आएंगे RohitSharma की पारी की भी बात करेंगे, भारतीय पारी की भी बात करेंगे, लेकिन एक छोटा सा सवाल वो इसलिए कि सबको हैरानी हुई, वर्ल्ड नंबर फोर रैंकिंग में ट्रेविस हेड वो इस टीम से बाहर रहते हैं, क्या अगर वो रहते तो शायद चीजें थोड़ी सी बदलते? इनफॉर्म खिलाड़ी हैं।
और देखिए, तो टीम ने नहीं खिलाया उसका वो तो मेरी समझ में आया नहीं, क्योंकि अच्छा खेल रहे थे, you are right कि बढ़िया खेलते आए हैं, पर ये मुझे समझाया गया था कि इनके पाकिस्तान में और श्रीलंका में वहां जाके उन्होंने रन नहीं बनाया, तो स्पिन के खिलाफ सब कॉन्टिनेंटल कंडीशंस में ट्रेविस हेड रन नहीं बनाते हैं, तो अगर यही बात है तो फिर लाना ही नहीं चाहिए था, और अगर यही बात है तो फिर डेविड वार्नर को भी नहीं खिलाना चाहिए था, क्योंकि उनके भारत में आंकड़े बहुत साधारण है। Personally not the right thing to do कि आप एक खिलाड़ी को सिर्फ इस वजह से, मुझे तो ऐसा लगा कि इसलिए बाहर बैठाया कि लेफ्टी है, कि वो लेफ्ट हैंडर के बाहर इतना सारा वो रफ बनाया गया तो हम इतने सारे लेफ्टीज के साथ नहीं खेलना चाहते। अगर उस सोच के साथ काम करेंगे तो कैसे चलेगा। पर एज एन इंडियन अच्छा है, मत खिलाइए, इट्स ऑल राइट। अगले मैच में स्मिथ को भी मत खिलाइए, मैं तो कहूंगा, तो फिर काम थोड़ा ज्यादा आसान हो जाएगा।
बिल्कुल, और काम आसान जरूर किया भारतीय बल्लेबाजों ने। 177 का जब पीछा करने के लिए उतरे, आ, शायद हम और खुश होते अगर वहां पर जीरो लगा होता आकाश, क्योंकि बिल्कुल आखिर आखिर में केएल राहुल आउट होते हैं, लेकिन उससे पहले RohitSharma का जो इंटेंट दिखा, उस इंटेंट के बारे में क्या कहेंगे आप? ऐसा लगा कि ऑस्ट्रेलिया को बैकफुट पर ढकेल दिया उन्होंने।
RohitSharma ने वही किया जो RohitSharma करते हैं। सी RohitSharma की बैटिंग का जो खास तौर से इन परिस्थितियों में जो टेम्पलेट है वो आक्रमण का है। हमने उनका एक बड़ा डिफरेंट टेम्पलेट देखा था जब वो इंग्लैंड में बतौर ओपनर खेल रहे थे कि बाहर की गेंदों को छोड़ता रहूँगा, फिर मैं डिफेंस करता रहूँगा, which was the right thing to do. लेकिन ये जो परिस्थितियाँ हैं इसके अंदर आपको थोड़ा सा वो ब्रेवरी दिखानी होती है, थोड़ा सा अग्रेसिव इंटेंट दिखाना होता है, और इनके पास वो एबिलिटी है, वो स्वीप अच्छा मारते हैं, वो कदमों का इस्तेमाल करके हवा में गेंद मारने में बिल्कुल भी संकोच नहीं करते और लगातार वो दबाव में डालते हैं गेंदबाज को कि अगर आपने थोड़ी सी भी गलती की, so I am I am coming at you, मैं हंड्रेड परसेंट रन बनाने के लिए सोच रहा हूँ। और याद आया मुझे जो चेपॉक में उन्होंने पारी खेली थी, first day test match, second test match था श्रृंखला का, एक सौ साठ सड़सठ रन उन्होंने शायद कुल बनाए थे और बहुत बढ़िया बैटिंग की थी ऑन अ टर्निंग पिच, बहुत एक्चुअली रैंक टर्नर था वो तो। वैसी सी कुछ पारी उन्होंने यहाँ शुरुआत तो की है, अब उम्मीद यही है कि यहीं से थोड़ा कैरी फॉरवर्ड करें और एक बड़ा सौ बना दें एकदम कप्तानी पारी।
बिल्कुल आपने भी सेट कर दिया आकाश, दूसरे दिन के लिए दूसरे दिन की रणनीति क्या होगी, भारतीय टीम क्या इस स्कोर की तरफ देख रही होगी आकाश, वो भी इसलिए कि चौथी पारी में शायद वो बल्लेबाजी करने ना आए, या अगर आए तो बहुत कम रन के लिए आए, तो क्या सेफ टोटल होगा और क्या मेहमानों के पास अभी भी कुछ मौके हैं वापसी करने के लिए? दूसरा दिन रणनीति आकाश?
देखिए मौके तो हैं, अब आपके हाथ में गेंद है, ये जिस तरीके की पिच है इस बेहतर तो नहीं होती जाएगी बल्लेबाजी के लिए, थोड़ी चैलेंजिंग सरफेस तो जरूर है और ऐसी पिच पे बहुत बार ये होता है कि एक विकेट गिरती है और एक दो तीन लगातार गिर जाती हैं, गुच्छे में गिरती हैं विकेट्स, तो उस दृष्टिकोण से आना पड़ेगा ऑस्ट्रेलियन टीम को। और भारत के दृष्टिकोण से अगर मैं देखूं तो 200 रन की लीड, कल का पूरा दिन अगर भारत बैटिंग कर जाता है, जो मुझे लगता है कर जाएगा, तीसरे दिन सुबह बैटिंग करता हुआ अगर भारत नजर आता है तो फिर इस मैच का जो निर्णय है, जो नतीजा है, वो थोड़ा फोरगॉन कंक्लूजन हो जाएगा। बस इतना करना है, इतना सा ख्वाब है, इतना सा कि बस तीसरे दिन सुबह भारत को बैटिंग करते हुए देखना है, ज्यादा नहीं चाहिए।
बस। और बस इतना सा एक प्रेडिक्शन भी छोटा सा, आकाशवाणी क्या कहती है, क्या कोहली का टेस्ट में भी सूखा, शतकों का सूखा खत्म हो रहा है आकाश?
देखिए कहना थोड़ा कठिन है टू बी वेरी ऑनेस्ट, पर मौका अच्छा है, मौका अच्छा है। सौ तो शायद ना बने, I am sorry Kohli fans, हो सकता है सौ ना बने, पर रन्स बनने चाहिए क्योंकि इस श्रृंखला के अंदर at some stage you want Kohli to to dominate, क्योंकि रन्स उन्होंने बहुत सारे बनाए हैं, जब सौ नहीं भी बनाए तब भी रन्स बनाए हैं, पर कोहली का डोमिनेशन जो है उसको देखने के लिए हम सब उत्सुक हैं।
चलिए बिल्कुल, और भारतीय फैंस भी उत्सुक होंगे कि इसी तरीके का डोमिनेशन इस पूरे टेस्ट मैच में या इस टेस्ट सीरीज में भारतीय टीम द्वारा देखने को मिले। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया आकाश हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम बातचीत करने के लिए। आप देख रहे थे ESPNcricinfo मैच डे हिंदी।